Hello viewers, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे कि बच्चों के पाउडर लगाना ठीक है या नहीं है। देखिए, आज मैं आपको दो बातें बताऊंगी, एक वो जो बड़े लोग कहते हैं और एक वो जो डॉक्टर्स कहते हैं। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किसकी बात मानते हैं और किसकी नहीं। दोनों ही लिहाज से पाउडर लगाना ठीक नहीं है। अगर हम बड़े लोगों की बात करें तो जो आपके घर में बड़े होंगे आप उनसे पूछेगा या वो खुद बताते होंगे कि New born बेबी को कभी भी पाउडर नहीं लगाना चाहिए क्योंकि वो बच्चे की स्किन लगने का खतरा रहता है। अब वो ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि बच्चा लेटा रहता है, जो New born होता है वो लेटा रहता है तो उसकी जो गर्दन का हिस्सा होता है उसकी स्किन लग जाती है, जिसकी वजह से बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है और बड़े होने पर उसके साथ दिक्कत आती है कि गर्दन पूरी तरीके से खुल नहीं पाती है स्किन लगने की वजह से, अगर स्किन लग जाती है तो। इसीलिए बड़े लोग कहते हैं कि आपको ये बात, इस बात का ध्यान रखना है कि आप जब बच्चा लेटा हुआ है तो उसकी थोड़ी थोड़ी देर बाद या दिन में दो बार तो ज़रूर आप उसकी गर्दन साफ़ करें। वजह सिर्फ यही होती है कि उसकी स्किन ना लगे। अब मैं आपको डॉक्टर्स की बात बताती हूँ कि डॉक्टर्स क्यों मना करते हैं पाउडर लगाने के लिए। अकॉर्डिंग टू डॉक्टर्स, अगर हम बच्चे के पाउडर लगाते हैं तो पाउडर क्योंकि हम स्प्रिंकल करते हैं, छिड़कते हैं, तो उससे क्या हो जाता है, जो उसके पार्टिकल्स होते हैं वो एयर में मिक्स हो जाते हैं और जिससे बच्चे को सांस लेने के साथ वो अंदर चले जाते हैं। और जब वो आपकी बॉडी के अंदर चले जाते हैं तो वो जो आपके रेस्पिरेटरी पोर्स हैं उनको ब्लॉक कर देते हैं और उसके बाद बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम, अस्थमा की प्रॉब्लम, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम, यहाँ तक कि लंग कैंसर की प्रॉब्लम होने का भी खतरा बना रहता है। तो ये कुछ वजह हैं जिनकी वजह से पाउडर लगाने के लिए मना किया जाता है। अब ये डिपेंड आप पर करता है कि आप इसको किस तरीके से लेते हैं, किसकी आप बात मानते हैं, बड़ों की या डॉक्टर की। दोनों ही लॉजिकल हैं। अब आपको देखना है कि आपको पाउडर लगाना है या नहीं लगाना है। अगर आप चाहती हैं कि पाउडर लगाएं तो आप एक काम कर सकती हैं कि आप फ़ैन ऑफ रखें और दूसरे रूम में एक कपड़े पर पाउडर लेकर आएँ और उसको बच्चे की बॉडी पे डायरेक्टली लगा दें, उसको उड़ने ना दें बिल्कुल भी। ऐसा करके आप पाउडर लगा सकती हैं अगर आप लगाना चाहें, लेकिन कोशिश ये करें कि आप लगाएं ही ना, क्योंकि बहुत डॉक्टर्स ने भी मना कर दिया और बड़े लोग भी मना करते हैं, तो कोशिश ये करें ना लगाएं। उसकी जगह आप मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो छोटे बेबी के लिए मालिश वगैरह की जाती है तो उसके लिए ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आप चाहें तो मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं ताकि उसमें से अच्छी स्मेल आए। उम्मीद है आपको इन पॉइंट से हेल्प मिलेगी और आप अपने New born के लिए कभी भी पाउडर यूज़ नहीं करेंगे। तो कोशिश करिएगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाने की, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की, और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।